कांधी पार खरपाल नगर में आयोज़ित स्री मक्ठ भाकपत कथा की तीसरे दिन कथा वाचक बालक स्वामी जी ने पताया कि नर्जिंग भगवान नरायन की ही अपताथ थे उन्होंने हिल्लयकरशब का बद करके प्रलाद को बचाया था कथा बाचक ने कहा कि प्रलाद ल्लयकरशब का ही पुत्र था पर वो भगवान विखनों का भत्त था इस बात को लेकर लेकर ल्लयकरशब प्रलाद को मारना चाहते थे और जो सदेब नरायन की भत्ति में लीन रहता हो उसे कौन मार सकता है क्योंकि हिल्यकरशब को बरदान प्रात्था की ना तो उसे मनुश्य मान सकता है और ना ही पसू ना वो दिन में मर सकते हैं और ना ही रात में ना धर्ती पर और ना ही आकाश में इसलिए खंबे में से प्रिकट होकर नर्शिंग भगवान ने उनका बद कर डाला इस तरह भगवान सिरी हरी की भत्ती ने एक भत्त की रक्षा की कि खुझा व्हों कि खुझाल मतलग की रिस्पेलाई देरी मती गई मारी जब चलने की तई आई अरे साथ कोई नहीं जाएगा कि दोखा खाएगा अरे साथ कोई नहीं जाएगा कि दोखाएगा नहीं जाएगा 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 न कि झाल कर दो लोगों, तो कहाँ. मन को प्रभू करना लगा दोखा खाएगा अकर ले हैस प्यार हिज पशदाएगा जूटा एंपन सार दोखा खाएगा प्रभू करना लड़ जबतो खाएगा मुझे लगा ले जीवन को तुम सब्धल बना ले मन को प्रव के चर्णों में लगा ले जीवन को तुम सब्धल बना ले मन को प्रव कुरे ना दिमे चान है रहना क्रेंब अज माम गुरू का कहना तुम्हे यहाँ बिचार है रहना अचियू कर दोफियू झेषी रडेख झेषी रडेख झेषी किष्णार झेषी किष्णार कर दूपर मॉच्जान गuing कर दो इसांग कर दो